तो दोस्तों, आज नवंबर की 16 तारीख है और आज का जो ये छोटा सा वीडियो है ये बहुत ही खूबसूरत से ornamental plant पर है। ये जो आप पौधा देख रहे हैं इसको grevillea robusta, silky oak, Australian oak, इस तरह से बहुत से नामों से जाना जाता है और इस प्लांट की आज जो देखभाल है आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले इसको शेयर करने का जो मेन रीज़न है, ये एक बहुत खूबसूरत सा ornamental plant या पत्तियों वाला पौधा है। अगर आप किसी ऐसे पौधे की तलाश में हैं जो बहुत हार्डी प्लांट रहे और बहुत इजी टू केयर हो, तो ये परफेक्ट या बेस्ट ऑप्शन है। जो खास बात मुझे इस प्लांट में लगी, ये देखिए इसकी जो लीव्स रहती हैं ये हार्डी होने के साथ साथ इसकी जो लुक आती है वो किसी फर्न की तरह, जैसे आप कोई फर्न का प्लांट ग्रो करते हैं। खासतौर पर मेरे पास एक लेदर लीफ फर्न का पौधा है। ये देखिए, ये मेरा लेदर लीफ फर्न का पौधा है, तो कुछ कुछ इस तरह से इसकी जो लीव्स हैं ये सिल्की ऑक की, तो इसी तरह से इसकी भी जो लीव्स हैं ये दिखाई देती है, लेकिन देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत। ये जो मेरा प्लांट देख रहे हैं, ये देखिए आपको दूर से दिखाता हूँ। इसको मैंने लगभग तीन साढ़े तीन साल पहले या चार साल पहले नर्सरी से एक मैं छोटा सा प्लांट लेकर आया था, तो उसको इस पोट में ग्रो किया था। यहाँ पर देखिए ये दस इंच का मिट्टी का गमला है, दस इंच का पोट इसके लिए पिछले तीन साल से बहुत सफिशेंट है। हालांकि इस समय पर ये जो प्लांट है ये रूट बाउंड है, इसको रिपोर्टिंग की सख्त ज़रूरत है, लेकिन फिर भी आप नोटिस करेंगे विदाउट रिपोर्टिंग भी पिछले तीन से चार साल में ये बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रहा है और बिल्कुल ग्रीनरी को लिए हुए है। तो अगर आपके घर में या आपके गार्डन में कोई ऐसा एरिया जहां पर कम देर की धूप रहे या फिर फुल सनलाइट भी रहे, हालांकि ये जब प्लांट थोड़े मैच्योर हो जाते हैं ये ट्री रूप में ग्रो करते हैं, ये पेड़नुमा पौधे रहते हैं, तो जब ये मैच्योर हो जाते हैं तो फुल डे सनलाइट भी बहुत ईजिली टॉलरेट करते हैं। बहुत हार्डी प्लांट जैसे मैंने आपको बताया। और इनकी अगर आप हाइट छोटी रखना चाहते हैं तो इनकी टाइम टू टाइम जो कटिंग है वो करनी पड़ती है। इस प्लांट को मैंने अपने ग्राउंड फ्लोर में वहाँ पर उस जगह पर ग्रो किया था और वहीं पर पिछले तीन साल से ये कंटिन्यू एक ही प्लेस पर है। इसके अलावा अगर केयर की बात करूं तो इस प्लांट को कोई ख़ास फर्टिलाइज़र की रिक्वायरमेंट नहीं रहती। पिछले दो तीन साल में केवल एक से दो बार ही मैंने इसको एक एक मुट्ठी जो वर्मी कंपोस्ट है या काउडंग जो भी अवेलेबल रहे वो फीड किया। उसके अलावा इस प्लांट को कोई भी ऐसा स्पेशल फर्टिलाइज़र फीड नहीं किया। तो हार्डी permanent plant होने के साथ साथ इजी टू ग्रो है। दूसरा, इसमें आप अच्छी सी एक सुंदर सी जो कैनोपी है, जैसे आप ये देख रहे हैं इस समय इसकी भी एक सुंदर सी जो कैनोपी है वो डेवलप होने लगी है। तो इस तरह से इसकी सुंदर सी जो कैनोपी है वो बहुत ईजिली डेवलप कर सकते हैं।
और अगर आप चाहते हैं कोई ऐसा प्लांट जो बिल्कुल स्ट्रेट रहे, बिल्कुल सीधा चले, तो ये उसके लिए भी एक परफेक्ट ऑप्शन है। इसको आप बिल्कुल कम्पैक्ट शेप में ग्रो कर सकते हैं, ज़्यादा आपके गार्डन में ये स्पेस नहीं मांगेगा, तो इसलिए हर तरह से ये परफेक्ट है। खास जो दिखाने का रीज़न था वो ये क्योंकि मैंने यूट्यूब पर जब सर्च किया तो इस प्लांट के बारे में बहुत ही कम वीडियोस, केवल दो चार वीडियोस ही मुझे दिखाई दी। तो मोस्टली इसका जो नेम है वो अननोन रहता है इस तरह के पौधों का, और नर्सरी वालों को भी नहीं पता होता इनके नेम्स क्या हैं। तो आप नर्सरी पर जाइए, इन प्लांट्स को इनकी लीव्स से सर्च कीजिए, इस तरह से इसकी जो पत्ती है वो गौर से देखिए, इनकी लीव्स से इनको सर्च कीजिए, तो आपको ये हालांकि रोड साइड पर भी ये पौधे जो हैं वो लगे हुए दिखाई देंगे। इस प्लांट की अब मैं repotting next next summer starting करूंगा, क्योंकि जब ज़्यादा सर्दी का मौसम रहता है थोड़ा सा ये पौधा रेस्ट या डोरमेंसी में रहता है। हालांकि इसकी जो पत्तियां हैं वो पूरी तरह से नहीं गिरती, तो उस हिसाब से भी अगर लगाया जाए तो ये परफेक्ट ऑप्शन है, अच्छी ऑप्शन है ऐसे प्लांट की जो सर्दी गर्मी सभी तरह के जो मौसम को है ईजिली टॉलरेट कर जाता है। तो मेरा ये मानना है कि इस तरह के आप एक दो पौधे अपने गार्डन में ज़रूर ग्रो कीजिए। दूसरे कुछ प्लांट्स की जगह जो थोड़े से सेंसिटिव रहते हैं, जिनको ग्रो करना टफ रहता है, नए गार्डनर्स के लिए ये परफेक्ट ऑप्शन है। ग्रीनरी भी देगा आपके गार्डन को, ऑक्सीजन भी देगा और साथ के साथ easy to grow, easy to maintain भी है। तो बस दोस्तों ये थी इस पौधे की थोड़ी सी जानकारी जो आपके साथ शेयर करनी थी। जल्द ही मिलते हैं किसी और नए वीडियो के साथ, किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.